हेलो और वेलकम स्टूडेंट, स्वागत है आपका करण सर फार्मा क्लासेस में। और आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि थंबनेल से आप समझ ही गए होंगे कि आज हम डिस्कशन करेंगे REGULATORY बॉडीज़ के बारे में। बट ये जो जानकारी होगी उन स्टूडेंट्स के लिए है जो कि फार्मा इंडस्ट्री के क्वालिटी कंट्रोल DEPARTMENT में काम करना चाहते हैं। और क्वालिटी कंट्रोल DEPARTMENT में अगर आप काम करना चाहते हैं तो आपको किन किन रेगुलेशन गाइडलाइन के बारे में नॉलेज होना चाहिए, या वो रेगुलेशन गाइडलाइन अगर आपको नहीं पता है तो जब आप क्यूए में काम करने के लिए जाएंगे तो जब आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आएगी और हो सकता है कि interview में भी इन गाइडलाइन से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएं। तो आज हम उन्हीं गाइडलाइन के बारे में डिस्कशन करेंगे, तो ज़्यादा समय नहीं गंवाते और वीडियो स्टार्ट करते। तो देखिए, इस वीडियो के अंदर हम डिफरेंट डिफरेंट REGULATORY GUIDELINES के बारे में बात करेंगे, बट मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड किया है। एक होती है ग्लोबली मतलब इंटरनेशनली और दूसरी है इंडियन, ठीक है। तो ग्लोबली बेसिकली देखा जाए तो दो गाइडलाइन ऐसी है जो सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती हैं और फार्मा इंडस्ट्री में भी आप इसका नाम काफ़ी सुनोगे। एक गाइडलाइन है EMEA, जिसे बोला जाता है यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी, और दूसरी है USFDA मतलब United States Food Drug Administration.
USFDA United
ये दो ऐसी गाइडलाइंस हैं जो कि पूरे वर्ल्ड वाइड सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है और जब भी आप क्यूए के लिए interview देने के लिए जाएंगे तो सबसे ज़्यादा हो सकता है कि आपसे इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछी जाए। अगर यूएसएफडीए के बारे में अगर आपको पता है तो आपको 21 CFR के बारे में पता होना चाहिए। और EMEA अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट गाइडलाइन है और REGULATORY बॉडी भी है जो कि यूरोप में बिकने वाली ड्रग्स को कंट्रोल करती है। साथ ही साथ ICH, उसके अलावा बहुत सारी गाइडलाइन है। EMEA के बारे में मैं ज़्यादा बात इसलिए नहीं कर रहा हूँ और यूएसएफडीए के बारे में, क्योंकि इन दोनों गाइडलाइंस के ऊपर पहले से ही मेरे सेपरेट वीडियो आ चुके हैं, तो उन वीडियोस को देख के आप बहुत सिस्टमेटिक वे में समझ सकते हैं कि EMEA कहाँ से आया, इसकी स्टार्टिंग कहाँ से हुई, इस, इस EMEA ऑर्गेनाइजेशन या जो REGULATORY बॉडी है इसके अंदर कौन-कौन सी कंट्रीज है जो इसमें से जुड़े हुए हैं। तो आप उस वीडियो को देख के बहुत ही सिस्टमेटिक वे में EMEA के बारे में जान सकते हैं। और सेम यूएसएफडीए के बारे में भी मेरा सेपरेट वीडियो पहले से ही पब्लिश हो चुका है, तो उस वीडियो को देख के भी आप यूएसएफडीए और 21 CFR के बारे में पता कर सकते हैं। बट ये दोनों ऐसी REGULATORY बॉडी हैं जो कि फार्मा इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा इनके बारे में जानकारी इंटरव्यूज़ के अंदर पूछी जाती है और क्यूए के अंदर भी अगर आप काम करना चाहते हैं तो इन गाइडलाइंस के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। तो ये तो हमने ग्लोबली REGULATORY बॉडीज़ के बारे में बात करी। अब हम बात करेंगे इंडियन REGULATORY बॉडीज़ के बारे में या इंडियन REGULATORY GUIDELINES के बारे में, जिसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए अगर आप फार्मा इंडस्ट्री के क्वालिटी अश्योरेंस DEPARTMENT, जिसे हम क्यूए DEPARTMENT भी कहते हैं, उसमें काम करना चाहते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं इंडियन गाइडलाइंस या इंडियन एक्ट के बारे में, जिनके बारे में आपको जानना काफ़ी ज़रूरी है। तो टोटल ऐसी 7 एक्ट्स और गाइडलाइन है जो कि फार्मा से जुड़े हुए हैं और इसके बारे में आपको नॉलेज होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहला जो एक्ट आता है वो है ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940। इसके बारे में आपको नॉलेज होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप क्वालिटी अश्योरेंस DEPARTMENT में काम करना चाहते हैं। और उसमें से भी 4 ऐसी गाइडलाइंस है जिसके बारे में आपको नॉलेज होना ही चाहिए, या शेड्यूल्स जिनको हम कहते हैं। जैसे पहला जो शेड्यूल है वो है schedule M, schedule M drug and cosmetic act. इसके अंदर प्रॉपर जानकारी दी गई है कि अगर आप कोई फार्मा कंपनी खोलना चाहते हैं तो आपका बिल्डिंग का प्रीमाइसिस कैसा होगा, आपकी जितने भी डिपार्टमेंट्स होंगे उसको आपको कैसे बनाना है, मतलब कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड सारी प्रोटोकॉल्स और गाइडलाइन जो है वो इस पर्टिकुलर शेड्यूल के अंदर दी गई है, जो कि फार्मा इंडस्ट्री से जुड़ी हुई है। उसके बाद जो अगला शेड्यूल है वो है schedule T, drug and cosmetic act. इसके अंदर सारी की सारी जीएमपी GUIDELINES दी गई हैं। किससे रिलेटेड करती हैं वो? आयुर्वेदिक प्रिपरेशन से, सिद्धा से और यूनानी प्रिपरेशन से या यूनानी पद्धति से। तो इसमें जितनी भी ये तीन चीज़ें मैंने आपको बताई, आयुर्वेदिक, सिद्धा और यूनानी, इसमें प्रॉपर इनसे जुड़ी हुई सारी जीएमपी गाइडलाइन जो है वो शेड्यूल टी के अंदर दी गई। जो अगला शेड्यूल है वो है schedule Y. Schedule Y drug and cosmetic act, इसके अंदर क्लिनिकल ट्रायल से जुड़ी हुई सारी जानकारियाँ दी गई हैं। तो इसके बारे में भी आपको प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। देखिए मैंने तीन जो ये मैंने आपको शेड्यूल्स बताए हैं, वैसे ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 के अंदर तो काफ़ी ज़्यादा शेड्यूल्स हैं, बट ये तीन जो हैं इससे रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो इंटरव्यूज़ के अंदर पूछे जाते हैं और इसका नॉलेज आपको होना ही चाहिए। इसीलिए अगर आप सारे नहीं पढ़ सकते हैं तो ये तीन शेड्यूल आप ज़रूर पढ़ के जाएं। अगला जो एक्ट है वो है PHARMACY एक्ट 1948। तो इसके बारे में बस मैं इतना बता चाह-, बताना चाहूँगा कि जितनी भी भारत के अंदर सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि फार्मा इंडस्ट्री से जुड़ी हुई है या फार्मा से जुड़ी हुई हैं, या जितनी भी स्टेट PHARMACY काउंसिल है वो भारत के PHARMACY एक्ट 1948 को फॉलो करती हैं। तो इसके अंदर वो सारी गाइडलाइन दी गई है जिनको हमारी जितनी भी सेंट्रल के ऑर्गेनाइजेशन हैं और जो स्टेट PHARMACY काउंसिल्स हैं वो दोनों जो हैं वो इनको फॉलो करती हैं। हमारा जो तीसरा एक्ट है ये भी अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है और इसका नाम है drug and magic remedies act 1954, objectionable advertisement. तो देखिए ये एक्ट जो है एक नॉर्मल वे में आपको बताना चाहूँगा, जितने भी ये भारत के अंदर ये एक्ट क्यों बनाया गया, क्योंकि अगर आपने देखा होगा बेसिकली ये एक्ट किसमें है, ऑब्जेक्शनेबल एडवर्टाइजमेंट से रिलेटेड है और मैजिकल रेमेडीज़। तो देखिए आप हमने कई बार ऐसे ऐड देखे होंगे या आपने देखे होंगे जहाँ पर एक तावीज़ पहन के या अगर आप कुछ चीज़ ऐसी लेंगे जिससे कि कुछ जादू हो जाएगा, जिससे कि आपका जीवन चेंज हो जाएगा, तो इससे जुड़ा हुआ ये एक्ट है। और इस टाइप के जितने भी एडवर्टाइजमेंट मार्केट में आते हैं, टीवी के अंदर आते हैं, ये उनको प्रोहिबिटेड करता है। खासकर ये जो है वो फार्मा से जुड़ा हुआ है। जी हाँ, कि फार्मा के अंदर अगर कोई कंपनी है जो ये दावा करती है कि अगर आप ये मेरी दवाई खाएंगे तो इससे जो है वो रातों रात आप बलवान हो जाएंगे, सुपरमैन बन जाएंगे, या अगर आप इस तरीके का सायरप पियेंगे तो आपके अंदर बिल्कुल ताकत आ जाएगी। तो इस तरीके के जितने भी ऐड आते हैं स्टार्ट, क्योंकि जब ये एक्ट नहीं था तो उस समय काफ़ी ऐसी फार्मा कंपनीज थी, ये फॉरेन में भी ऐसा होता था और भारत के अंदर भी होता था कि वो कुछ भी अपनी दवाई बनाते थे और उसको ऊटपटांग वो दावा कर देते थे और उसके एडवर्टाइजमेंट चला देते थे, जिससे कि उन एडवर्टाइजमेंट के थ्रू उनकी सेल बढ़ जाती थी, लोग जो है वो उनके एडवर्टाइजमेंट में आकर, अ, उस प्रोडक्ट को ख़रीद लेते थे और बाद में वो फ्रॉड होता था, क्योंकि इस टाइप का कुछ भी पॉसिबल ही नहीं है। तो उन सारी चीज़ों को रोकने के लिए, उस तरीके की एडवर्टाइजमेंट को रोकने के लिए ये drug and magic remedies act 1954 बनाया गया है। अब हम बात करते हैं हमारे अगले एक्ट। हमारा जो अगला एक्ट है उसका नाम है the narcotic drugs and psychotropic substance act 1985। तो देखिए 1985 ये एक्ट जो है वो उन इंडस्ट्रीज़ में ज़्यादा फॉलो किया जाता है जो नारकोटिक से रिलेटेड ड्रग्स को बनाती हैं, जैसे हमारे एल्कोलाइडल प्रोडक्ट्स हो गए, अफीम हो गए या एल्कोलाइडल एक्सट्रैक्ट हो गए, तो जो नारकोटिक प्रोडक्ट्स होते हैं और जैसे वो ड्रग्स, वो इंडस्ट्री, फार्मा इंडस्ट्री खासकर जो नार्कोटिक प्रोडक्ट्स होते हैं वो कहाँ पर यूज़ होते हैं, ये होते हैं वो जो कि हमारे दिमाग से रिलेटेड ड्रग या जो हमारे नर्वस सिस्टम से रिलेटेड जितनी भी ड्रग्स होती हैं वहाँ पर ये नारकोटिक सब्सटेंस का यूज़ किया जाता है। तो ये एक्ट और इसकी GUIDELINES जो है ये वहाँ पर फॉलो की जाती है। बट वो इंडस्ट्रीज़ जो कि नारकोटिक सब्सटेंस के ऊपर काम नहीं करती हैं वहाँ पर ये एक्ट और ये गाइडलाइन फॉलो नहीं की जाती है। बट अधिकतर भारत के अंदर जितनी भी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं, जितनी बड़ी कंपनीज़ हैं, वहाँ पर नारकोटिक सब्सटेंस का यूज़ किया जाता है या उनसे रिलेटेड ड्रग्स का प्रोडक्शन हो रहा है, तो वहाँ पर इन ड्रग्स को फॉलो किया जाता है। तो आपको इस एक्ट का भी नॉलेज होना चाहिए। हमारा जो अगला एक्ट है उसका नाम है the medicinal and toilet preparation act 1956। इस एक्ट के अंदर बेसिकली ड्रग्स और टॉयलेट प्रिपरेशंस के ऊपर जितनी भी एक्साइज ड्यूटीज लगती है उससे रिलेटेड गाइडलाइन जो है वो इस एक्ट के अंदर दी गई है। जो हमारा अगला एक्ट है उसका नाम है ड्रग प्राइस कंट्रोल एक्ट 1995, उसको शॉर्ट में बोला जाता है डीपीसीओ। अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है जिसके थ्रू भारत के अंदर जितनी भी जीवन रक्षक दवाइयाँ होती हैं उनके प्राइस को कंट्रोल किया जाता है। बेसिकली ये जो एक्ट है ये एक्ट 1955 के government of India under the essential commodity act को फॉलो करता है, जो कि 1955 में आया था। उसी एक्ट को फॉलो करते हुए ये उन्नीस सौ पंचानवे में ये एक्ट बनाया गया। बट अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है। इसके लिए मेरा पहले से एक सेपरेट वीडियो पब्लिश हो चुका है जहां पर मैंने इस एक्ट से जुड़ी हुई काफ़ी जानकारियाँ आपको दी हैं। साथ ही साथ इस एक्ट के अंदर कौन कौन सी दवाइयाँ आती है वो भी मैंने दी है, और ये भी आपको इस वीडियो, उस वीडियो के अंदर बताया है कि इस एक्ट का क्राइटेरिया क्या है, इस एक्ट के अंदर कौन सी दवाइयाँ आती हैं और, और कौन सी नहीं आती हैं और उनको किस बेसिस पे सिलेक्ट किया जाता है। ये सारी जानकारियाँ मैंने ड्रग प्राइस कंट्रोल एक्ट वाले वीडियो के अंदर दी है। बट इसकी जानकारी होना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब आप क्यूए के अंदर काम, काम करने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर आपको इस एक्ट के बारे में ज़रूर पूछा जाएगा। तो इसके बारे में आप ज़रूर पता कीजिए। आप चाहें तो मेरा वीडियो देख सकते हैं, वहाँ पर आपको इस एक्ट के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। हमारी जो आखिरी गाइडलाइन है उसका नाम है गुड क्लिनिकल प्रैक्टिस गाइडलाइन, जिसे शॉर्ट में जीसीपी भी बोला जाता है। इस गाइडलाइन को तीन बॉडीज़ ने मिलकर बनाया है और बेसिकली ये जो गाइडलाइन है वो डील करती है ह्यूमंस के ऊपर होने वाली research के बारे में, या हम कह सकते हैं क्लिनिकल ट्रायल्स के ऊपर या ह्यूमंस के ऊपर जितनी भी research की जाती है उससे रिलेटेड जितनी भी गाइडलाइन है वो इस गाइडलाइन के अंदर दी गई है, मतलब जीसीपी के अंदर दी गई है। वो तीन बॉडीज़ कौन है जिन जिन्होंने मिलकर ये गाइडलाइन बनाई है, वो है ministry of health India, drug controller general of India और Indian council of medicinal research ICMR। इन तीनों ने मिलकर इस गाइडलाइन को बनाया है। और बेसिकली ये जो गाइडलाइन है वो फॉलो करती है डब्ल्यू एच ओ के हेलसिंकी डिक्लेरेशन को और आई सी एच गाइडलाइन को। जी हाँ, डब्ल्यू एच ओ और आई सी एच ने मिलकर जो गाइडलाइन दी थी हेलसिंकी में उसी गाइडलाइन को फॉलो करते हुए भारत के अंदर ये गाइडलाइन बनाई गई, गुड क्लिनिकल प्रैक्टिस, जिसको इन तीन बॉडीज़ ने मिलकर बनाया। और बेसिकली मैं आपको फिर बता रहा हूँ कि ये गाइडलाइन डील करती है ह्यूमंस के ऊपर होने वाली research के अंदर। तो ये वो सारे एक्ट हो गए जिनके बारे में आपको जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है और ये सारे के सारे एक्ट जो हैं वो भारत के अंदर फॉलो होते हैं, सभी के अलग अलग रूल रेगुलेशंस हैं और ये सारी जानकारी आपको जानना ज़रूरी है अगर आप फार्मा इंडस्ट्री के क्वालिटी अश्योरेंस DEPARTMENT में काम करना चाहते हैं। उसके अलावा कुछ लॉ या कानून भी हैं जो कि भारत में बनने वाली दवाइयाँ, उनके डिस्ट्रीब्यूशन और सेल्स को कंट्रोल करते हैं और इनके बारे में भी जानकारी होना आपको काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो एक एक करके मैं उन लॉ के नाम आपको बताता हूँ। जो पहला कानून या लॉ है उसका नाम है the industries development and regulation act 1951। अगला जो लॉ है उसका नाम है the trade and merchandise marks act 1951, 1958, the Indian patent and design act 1970 और फैक्ट्रीज एक्ट। तो ये चार लॉ और कानून हैं जो कि भारत में बिकने वाली दवाइयाँ, उनके सेल्स, उनके डिस्ट्रीब्यूशंस, उनकी मैन्युफैक्चरिंग को कंट्रोल करते हैं। तो इनके बारे में भी आपको जानकारी होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। उसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, आपने कभी ये सोचा है कि भारत की इतनी भी फार्मास्यूटिकल कंपनीज है या भारत का जो फार्मा सेक्टर है वो कौन सी, भारत की कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? तो भारत की केमिकल एंड फर्टिलाइज़र मिनिस्ट्री जो है उसके अंदर भारत की फार्मा इंडस्ट्री या फार्मा सेक्टर आता है। साथ ही साथ फार्मा सेक्टर के साथ में भारत की इतनी भी केमिकल इंडस्ट्रीज़ हैं और पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज़ हैं, ये सारी इंडस्ट्रीज़ जो है वो भारत के केमिकल एंड फर्टिलाइज़र मिनिस्ट्री के अंतर्गत आते हैं। इसी ministry of chemical and fertiliser ने ही भारत की पहली फार्मास्यूटिकल पॉलिसी दी थी। भारत की पहली फार्मास्यूटिकल पॉलिसी जो थी वो उन्नीस सौ अठहत्तर, 1978 में आई थी। जी हाँ, जिसे फार्मास्यूटिकल पॉलिसी ही बोला जाता है और ये दी थी ministry of chemical and fertilisers ने। 1978 के बाद इस गाइडलाइन, जो ये पॉलिसी दी थी, एक प्रॉपर गाइडलाइन के वे में थी। इस गाइडलाइन में समय समय में अमेंडमेंट होते गए, चेंजेस होते गए। तो 1978 के बाद जो इसका अगला अमेंडमेंट था वो आया 1986 में, मतलब 1986 में। उसके बाद इसमें वापस से अमेंडमेंट हुए, चेंजेस हुए और वो फिर पब्लिश हुए 1994 में, उन्नीस सौ चौरानवे में। और उसके बाद जो लास्ट PHARMACY पॉलिसी आई है वो आई है 2002 में। तो ये पॉलिसी क्या थी, इसके अंदर क्या-क्या बातें बोली गई थी, फार्मास्यूटिकल पॉलिसी क्या है, इसके बारे में हम अगले वीडियो के अंदर डिस्कशन करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि मैं फार्मास्यूटिकल पॉलिसी के बारे में आपको बताऊं, इसके अंदर क्या जानकारी दी गई थी, क्योंकि ये भी जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये भारत से जरूर जर-, जुड़ी हुई हैं और जब आप क्वालिटी एश्योरेंस DEPARTMENT में काम करेंगे तो वहाँ पर आपको इस पॉलिसी के बारे में तो पता चलना ही चलना है, बट अगर आपको पहले से पता होगा तो ये आपके interview प्रिपरेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊँ तो नीचे comment बॉक्स पर आप मेंशन कर सकते हैं। आगे आने वाले समय में मैं भारत के PHARMACY पॉलिसी 2002 के ऊपर भी वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ और यूं ही बने रहिए मेरे साथ।